भूस खलन के कारण यांगांग में तीन लोगों की मौद, एक लापता और एक की हालत गंभीर सुमवार सुभा भारी बारिश और आंधी की कारण सिक्किम के नामची जिले में भूस खलन हो गया जिसके कारण यांगांग में तीन लोगों की मौध हो गई तो वही ए गंभी रुप से घायल हो गया इस बीचे एक लापता हो गया मृतकों में दो पुरुष और एक महिला शामिल है सिक्के प्रिशासन के सूत्रों के मुताबिक भाड़ी पारिश के कारण राज्यभर में कई लागों में भूस्खलन के स्थिती बन गई जैसे आट घर ढगये सरके कट गई और कई गाओं के सरके भें गई आपतासे प्रभावित लोगों के सहायता के लिए सिक्के प्रिशासन द्वारा बच्चा औभ्यान शुरू किया गया भूस्खलन के कारण पुन्यादे धाचे भी पूड़ी तरीके सचती ग्रस्थ हो गई कई स्थानों पर सरके अवरुध हो गई और यांगांग और रावंगला को जोडने वाला पूल पूड़ी तरसे नस्ठ हो गया तो वहीं प्रभावी छेत्रों में संचार व्यवस्था बोड़ी तरसे प्रभावी थुई